हेलो फ्रेंड्स स्वागत है आपका अपने चैनल ग्यान की दुनिया में आज हम लोग सिखेंगे एलजेब्रा के कुछ इंपोर्टेंट फॉर्मूला जो की एक्जाम के टाइम में आपको याद नहीं रहते हैं इसलिए आप पहले से उसे इस तरह से लिख करके और याद करेंगे तो आपको याद रहेंगे इसलिए ठीक है तो आईए हम लोग फॉर्मूला लिखते हैं ए प्लस बी का होल स्क्वाइर इस इक्वल टू ए स्क्वाइर प्लस टू ए बी प्लस बी स्क्वाइर फ्रेंड्स मैं आपसे बोलना चाती हूँ कि आप इस तरह से एक पेज में सारे फॉर्मूला को लिख लीजे और जहां भी आप जब पढ़ नहीं रहे होते हैं जैसे कि आपका डाइनिंग टेबल है और जब आप सोने जाते हैं तो वहां पर बेट के साइड में जो वाल है उस पे यह पेपर आप चिपका लीजे जिससे की यह फॉर्मूला जो है एक नजर उस पे आपकी पढ़ेगी पढ़ेगी और आपको एकदम अच्छी तरह से यह फॉर्मूला याद हो जाएंगे आपको बार बार भूलने वाली जो प्रॉब्लम है वो कभी भी नहीं आएगे और इस तरह इतने अच्छे से याद हो जाएंगे कि आप इसे कभी नहीं भूलेंगे चीक है नंबर टू देखते हैं नंबर टू ए मिनस बी का होल स्कार इस एकल तो ए स्कार मिनस तो ए बी प्लस बी स्कार नंबर टूरी अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर ले और नोटिफिकेशन बेल को भी ओन कर दे जिससे की मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप कोई वीडियो मिस ना कड़ें ठीक है क्योंकि मुझे आपके support की बहुत जरूरत है और सायद आपको भी मेरे support की बहुत जरूरत होगी तो कोई भी question अगर maths में आपको नहीं समझ में आता है या कहीं भी बनाने में दिक्कत आ रही है तो आप comment section में simple question type कीजिए और मुझसे पूछ लीजे ठीक है नमबर 4 क्या है A square minus B square is equal to A plus B into A minus B next क्या है 5 number A plus B plus C का whole square is equal to A square plus B square plus C square plus 2 A B plus 2 B C plus 2 C A next step 6 number इसे कैसे लिखेंगे A minus B minus C थोड़ा लंबा है मगर मैंने जो trick बताई ना इसे पेज में लिख करके और जब आप नहीं पढ़ रहे होते हैं वहाँ पर चिप्का लीजे एक नजर वहाँ जाएगी ही और बस automatically ये सब formula जो है अच्छी तरह से याद हो जाएंगे आपको A minus B minus C का whole square is equal to A square plus B square plus C square minus 2AB plus 2BC minus 2C A आगे देखते हैं A square plus B square next one is number 8 A plus B का whole square minus A minus B का whole square is equal to 4AB ये जितने भी formula हैं बहुत easy हैं देखने में थोड़ा टफ लगता है algebra लेकिन सच मानिए maths में algebra ही सबसे easy subject है जो बहुत आसानी से solve हो जाता है बहुत easily solve होता है number 9 A plus B का whole cube is equal to A cube plus 3A square B plus 3AB square plus B cube next one is A minus B का whole cube is equal to A cube minus 3A square B plus 3A B square minus B3 next one is number 11 A cube plus A cube plus B cube is equal to A plus B into A square minus AB plus B square इस तरह से कुछ मैंने important formulas को ही हे यहाँ पर लिया है अभी और भी formula है algebra के मैंने important formula को यहाँ पर लिया है इसे आप इस तरह से लिख ले एक page में और इस तरह से लिक कर के आप इससे वहां पर चिपका दे जहाँ जब आप नहीं पड़ रहे होते हैं या मेरी वीडियो को तो आप इस तरह से आप फर्मूलास को लिख ले और याद कर ले फ्रेंड्स आप इस तरह से इस वीडियो को डाउलोड करके भी फोन पे भी देख सकते हैं बार बार फ्री टाइम में जब आप फ्री टाइम में हो तो फोन पे आप इसे देख सकते हैं जिसे आपको ये बहुत अच्छी तरह से याद हो जाएगा मेरी नेक्स्ट वीडियो को देखने के लिए प्लीज वीडियो को सब्सक्राइब कर ले और नोटिफिकेशन बेल को जरूर दबा ले और कोई भी आपको मैस में डाउट है कुछ भी पूछना है कोई कोश्चन नहीं समझ में आ रहा है आपकी बुक का तो आप प्लीज कमेंट सेक्षन में वो कोश्चन दिखिए मैं आपको आंसर करूंगी थैंक यू